लेकिन कुछी यों को मानने ना चाहिए, कि जितने धर्म को मानने वाले लोग हैं, सब की इज़त हैं, और कहीं धर्धत लोगों के भी में इंटरफेर नहीं करना चाहिए, ये एलाउड है, कोई कुछ बोल रहा है, तो अपने मर्जी से बोल रहा है, तो सब से कोई भैल्यू ह इसलिए सब फटम बात है, अरे देश के संबिधान को भी समझना चाहिए, अदेश के संबिधान का उलंगन कोई कर रहा है, तो अब आप ही कोई देखना चाहिए, और हम तो समझते हैं कि मीडिया को एकर लिख देगा कि संबिधान का उलंगन है, तो सब को अच्छा लेकिन आपको मजबूरी है, लेकिन कुछीयों को मालने ना चाहिए, कि जितने धर्म को मानने वाले लोग है, सब की इज़त है, और कहीं धर्धत लोगों के भी में इंटरफेर नहीं करना चाहिए, ये एलाउड है, कोई कुछ बोल रहा है, तो अपने मर्जी से बोल रहा है, तो सबसे कोई वैल्यू है, इसने सब फटम बात है, अरे देश के संबिधान को भी समझना चाहिए, अदेश के संबिधान का उलंगन कोई कर रहा है, तो अब आप ही को देखना चाहिए, हम तो समझते हैं कि मीडिया को एगर लिख देगा कि संबिधान का उलंगन है, तो को अच्छा लगेगा लेकिन आपको मजबूरी है